कि एक बहुती पॉपुलर मारी जीवेंशेली खराब होना वही होगा अचा और होमयोपती का स्ट्रेस के कान ओवर मेडिकेशन करने लगते हैं एल्कोहलें के लॉंग टम में बहुत खराब रिजल्ट इचाले बने रहते हैं उस और दिमाग में विचार चल चार से पास करने वाले हो दोस्तों आपने नोटिस किया होगा कि हमारी कई बिमार्यों का कारण निकल के आता है हमारी जीवेंशेली खराब होना या हमारी लाइस्टायल अच्छी ना होना अब इसमें कुछ भी हो सकता है स्ट्रेसफुल लाइफ जीना प्रॉपर स्लीप नहीं लेना र यदि इस तरह की आप लाइस्टाइल जीते हैं तो कई तरह की बिमारिया आ जाती हैं इसमें यदि में कुछ और एड करना चाहूं तो जिनकी लाइस्टाइल बहुत सेरेंटरी होती है मीन्स वो 9-9 का जॉब करते हैं उनका वो सिटिंग वर्क होता है कंप्यूटर वर्क होता यह लाइस्टाइल किसी परटिकुलर गूप तक सीमित नहीं है इसमें बिढनेर सक्टाइब कोरदा सштुटा कोई जॉब करने बाला भी हो सकता है इविन हाउस वाइव थैरे खर्आ होती जा रही है लोगों का दाइरह बढ़ता जा रह और इनके लॉंग ठराब रिजल दे किस तरह से काम करती है? तो चलिए शुरू करते हैं. दोसतों इस तरह की lifestyle में सबसे ज़्यादा जो परहाओ पथा है वो पढ़ता है दिमाग पर. पेशेंट बहुत ज्यादा bạn अग्शेश हो जाता है, procrast. बहुत चिर्चरा हो जाता है. इतना चिर्चिरा हो जाता है कि इविन उसको कोई noise, कोई बहुत जादा strong light वो बिलकुल beer नहीं कर पाता है, उससे सहन नहीं होती है पेशेंट बहुत जादा oversensitive हो जाता है, उसका गुसा बहुत जादा बढ़ जाता है, उसको शोर बिलकुल पसंद नहीं होता है और इतनी sensitivity बढ़ जाती है कि even the strong smell, यदि कहीं से तेज smell भी आ रही है तो वो भी उससे beer नहीं होती है इसके कान से patient कई बार stimulant लेने लगते हैं, वो coffee भी हो सकता है, टोबे को हो सकता है, tea की desire हो सकती है या वो alcohol भी ले सकता है और कभी-कभी वो over medication भी लेने लगता है इस तरह की जीवन शेली के कान patient का पेट हमेशा खराब रहता है, उसके मूँ में चाले बने रहते हैं, उसका पेट बहुत फूला फूला लगता है, पेट में गेस रहती है, acidity की शिकायत होती है, उसका motion clear नहीं होता है यदि होता भी है तो उसको बहुत tight stool होता है, इसलिए उसको ऐसा लगता है कि यदि में टोबे को ले लूँगा या ती या कॉफी पी लूँगा तो मेरा motion clear हो जाएगा लेकिन इससे उसको कोई खास फरक नहीं पढ़ता हो बल्कि उसकी stimulant की desire बढ़ती जाती है दोस्तों जब यह constipation बहुत time तक बना रहता है तो patient को धीरे धीरे piles की समस्या हो जाती है और यह complaint बहुत long term तक चलती है इसमें patient का headache भी बहुत marked होता है, patient बहुत oversensitive होता है इसलिए उसका जरा से show से या जरा से stress से उसका headache शुरू हो जाता है headache पहले frontal region से शुरू होता है पर पूरे head में वो spread हो जाता है और patient को किसी भी चीज से अराम नहीं लगता है इसलिए patient फिर कभी कभी दवाई पे भी dependent हो जाता है इसमें patient की नीन भी बहुत जादा disturb होती है उसको proper sleep नहीं आती बहुत late night उसको नीन लगती है और दिमाग में विचार चलते रहते हैं यहीं नीन लग भी जाए तो बहुत sound sleep नहीं होती दोस्तों वो रात में उटकर बैठ जाता है और इसलिए वो धीरे sleeping pills लेने लगता है ज दिरे दिरे उसके कमर में जख्रन महसूस होने लगती है उसका lower back में बहुत ज़ाधा खिचाव सा महसूस होता है और दिरे यह खिचाव और जख्रन दर्द में तबदील हो जाती है patient को बैठने में बहुत ज़ादा तकलीफ होती है, even ज़ी वो रात में सोता भी है, तो उसको करवत लेने में भी तकलीफ होने लगती है, और धीर धीर यह तरह यह कंपलेन्ड, इतनी बढ़ जाती है, कि वो slip disc में तबदील हो जाती है, और पेशेंट को पैरों में सुनपन, पैरों में जुन-जुनी आना और कभी-कभी हातों में भी तकलीफ होना शुरू हो जाती है यदि अब मैं यहाँ पर जनरल मॉडलिटीज की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर पेशेंट को सारे प्रोब्लम्स में लाइट से, नॉइस से, शोर से इन सबसे उसकी तकलीफ बढ़ जाती है खाना खाने के बाद भी उसके पेट की तकलीफ बढ़ जाती है और बहुत जड़ा ओवर सेंसिटे होता है इसलिए कोई भी स्ट्रॉंग स्टिमूलेंट लेता है तो भी उसकी कम्प्लेंट बढ़ जाती है और उसको आराम कैसे मिलता है उसको फ्रेश एयर में जाने से पेट थोड़ा हलका होने से उसे आराम मिलता है आपने नक्सोमिका की पूरी ड्रग पिक्चर में यह समझा कि जब भी हमारी जीवन शेली खराब होती है उसके कान हमारे शरीर में सिम्टम्स आते हैं उस पे नक्सोमिका जादू का काम करती है अब दोस्तों हम यह समझते हैं कि इसे लेना कैसे है वैसे तो मैं clear कर दूँ कि जब भी आपको कोई complaint आती है और आपको homeopathic medicine लेनी है तो doctor के prescription से ही लेना चाहिए क्योंकि हर patient की complaint अलग-अलग होती है उसके according medicine के doses होते है जो potency होती है वो भी अलग-अलग होती है लेकिन फिर भी इसका एक common dose यह है कि नक सोमी का रात को सोते वक्त लेना चाहिए रोज बस एक ही dose लेना है चार से पाच गोली डखकर में लेके चूसना है चबाना नहीं है और यदि आप dilutions में ले रहे हैं तो 8-10 drops in half cup of water आप रात को सोते वक्त ले सकते हैं दोस्तों यह खुराब आपको केवल 15 दिन तक लेनी है तो 8-10 दिन का गेप करके आप 15 और रिपीट कर सकते हैं इसकी बाद आपको नहीं लेनी हैं दोस्तों यहाँ पर मैं एक बहुत इंट्रेस्टिंग बाट शेयर करना चाहती हूं कपिल शर्मा शो में एक बार संजदत ने कहा है कि जब किसी भी चीज की ओवर्डोजिंग हो जाती है लाइक वो कोई मैडिसन हो सकती है कोई अलकोहल हो सकता है टोबेक हो सकता है टी कॉफी कुछ भी हो सकता है यदि उसकी ओवर्डोजिंग हो रही है तो वो एक होमेपैथिक मैडिसन लेते हैं और वो ओवर्ड और गoux से 6 और वे हो दो जहां तक मिरा नall umicaco के बारे में बात कर रहे थे और होमेप्टी में नक्सबूमी का ही ऐसी मेडिशन है जो भुह कि सारी चीजों के साइड एफेक्स सो ऑवर डूसAK को बहुत हथ तक कवर करती है तो दोस्तों यह थी नक्स वुमिका की पूरी ड्रग पिक्चर खराब जीवन शेली से हमें कौन-कौन से सिम्टम्स आ सकते हैं और नक्स वुमिका महाँ पर कैसे काम करती है हमने इसके बारे में डिस्कस किया दोस्तों यदि यह वीडियो आपको informative लगा है और आपके किसी प्रॉब्लम को solve करने में help मिली है तो please like, share and subscribe to my video on my channel. Thank you